हेलो एवरीवन, आज हम क्षितिज का लेसन प्रेमचंद के फटे जूते पढ़ने जा रहे हैं, जिसके लेखक हिंदी के सुप्रसिद्ध व्यंग्यकार हरिशंकर परसई जी हैं। इनका जन्म सन 1922 में मध्य प्रदेश में होशंगाबाद ज़िले के ज़मानी गाँव में हुआ था। इनकी आरंभिक शिक्षा गाँव में ही हुई। उच्च शिक्षा के लिए ये नागपुर गए और नागपुर विश्वविद्यालय से ही एमए किया। इसके पश्चात ये कुछ दिनों तक अध्यापन कार्य करते रहे। सन उन्नीस से स्वतंत्र लेखन करने लगे और जबलपुर से वसुधा नामक पत्रिका का संपादन किया। यह पत्रिका काफ़ी प्रशंसित रही। सन उन्नीस में परसई जी का निधन हो गया था। परसई जी ने लगभग दो दर्जन पुस्तकें लिखी, जिनमें कहानियाँ, उपन्यास, निबंध संग्रह, व्यंग संग्रह आदि हैं। परसई जी ने अपने व्यंग लेखन से भारतीय जीवन में व्याप्त अनेक बुराइयों पर सशक्त आक्षेप किया है। इन्होंने सामाजिक, राजनैतिक और धार्मिक पाखंडों को अपने काव्य लेखन का विषय बनाया। इस कारण वे सामाजिक परिवर्तन की चेतना उत्पन्न करने में सक्षम रहे। उन्होंने भ्रष्ट नेताओं और प्रशासकों पर व्यंग किया है। भाषा। इनके काव्य में आम बोलचाल की सरल एवं सामान्य भाषा का प्रयोग किया गया है। इनके विषय के अनुसार हिंदी, उर्दू, अंग्रेज़ी, तत्सम, तद्भव तथा देशज शब्दों का प्रयोग करके कथ्य को प्रभावशाली बनाया है। प्रेमचंद के फटे जूते। हरिशंकर परसई जी ने एक व्यंग लेखन के रूप में इसे लिखा है, जिसमें प्रेमचंद जी के फटे जूते एवं उनकी साधारण वेशभूषा के माध्यम से उनके सादगीपूर्ण विचार को पाठकों के समक्ष प्रस्तुत किया गया है। साथ ही प्रेमचंद की अंतर्वेदी सामाजिक दृष्टि का विवेचन करते हुए आज की दिखावे की प्रवृत्ति एवं अवसरवादिता पर व्यंग किया है। प्रेमचंद का एक चित्र लेखक के सामने आया, जो प्रेमचंद जी और उनकी पत्नी का फोटो है। उस फोटो में प्रेमचंद जी ने धोती कुर्ता पहने हुए हैं और सर पर टोपी लगाए हुए हैं। उनके गालों की हड्डियाँ उभरी हुई हैं तथा चेहरे पर घनी मूछें हैं। पाँव में कैनवस के बेतरतीब बंद वाले जूते हैं। ये ऐसे जूते हैं जो कपड़े के होते हैं, जिन्हें सलू के द्वारा बांधा जाता है। बाएँ पैर का जूता फटा हुआ है, उसमें एक बड़ा छेक है जिसमें से उंगली बाहर निकली दिख रही है। लेखक प्रेमचंद का फोटो देखता है। फटे जूते में फोटो खिंचवाने का कारण हो सकता है कि पत्नी ने फोटो खिंचवाने के लिए जोर दिया हो या प्रेमचंद जी किसी कार्य को कर रहे हों और अचानक उन्हें बुला लिया गया हो या पत्नी के डर के मारे वह जिस पोशाक में थे उसी पोशाक में फोटो खिंचवाने वहाँ आ गए। लेखक फिर सोचते हैं कि प्रेमचंद जी एक ऐसे इंसान थे जिन्हें दिखावा पसंद नहीं था और उन्हें किसी से मांगना अच्छा नहीं लगता था। उन्होंने जीवन भर मर्यादाओं का पालन किया। उनका जीवन आर्थिक संकट एवं अभाव में बीता था। उनका व्यक्तित्व बाहर और अंदर दोनों तरफ से एक जैसा सादा और सहजता से भरा था। उन्होंने समाज में व्याप्त सदियों पुरानी मान्यताओं को ध्वस्त किया। वो टीले रूपी बाधाओं से बचकर नहीं, बल्कि उनसे संघर्ष करके आगे बढ़ते थे। वो स्वाभिमानी थे। उनका स्वभाव समझौतावादी नहीं था। प्रस्तुत व्यंग निबंध में प्रेमचंद जी के व्यक्तित्व को संघर्षशील, अपराजय, मर्यादित, स्वाभिमानी, सादगी युक्त और घिसी पिटी परंपराओं का विरोधी बताया है। लेखक की चिंता। प्रेमचंद के फटे जूते देखकर लेखक चिंता करता है कि जब फोटो खिंचवाते समय पोशाक ऐसी है तो वास्तविक जीवन में कैसी स्थिति रही होगी। लगता है उनमें पोशाकें बदलने का गुण नहीं रहा होगा। जैसे थे वैसे ही फोटो में खिंच गए। लेखक सोचता है कि साहित्य के इस पुरखे को अपने जूते फटे होने का जरा भी एहसास नहीं है, कोई लज्जा, संकोच या झेप नहीं है, क्योंकि चेहरे पर बड़ी बेपरवाही भरा विश्वास है। फोटो में अधूरी मुस्कान। लेखक फोटो में प्रेमचंद की अधूरी मुस्कान को देखकर सोचता है कि जब फोटोग्राफर ने रेडी प्लीज़ कहा होगा, तब परंपरा के अनुसार उन्होंने मुस्कान लाने की कोशिश की होगी, परंतु यह अधूरी मुस्कान, यह मुस्कान नहीं, उपहास भरा व्यंग है। यह कैसा आदमी है जो फटे जूते पहने फोटो खिंचवा रहा है, पर किसी पर हंस भी रहा है। शायद फोटो खिंचवाने का पत्नी का आग्रह रहा होगा और फोटो खिंचवाने बैठ गए होंगे, परंतु फोटो में उनके चेहरे को देखकर भीतर के कलेश स्वतः प्रकट होने लगा तो उनका व्यंग भरा दर्द लेखक को विवश करता रहा। दिखावे की प्रवृत्ति पर आक्षेप। लेखक सोचता है कि लोग फोटो खिंचवाने के लिए जूते, कोट और दूसरों की बीबियां तक मांग लेते हैं। लोग इत्र लगाकर फोटो खिंचवाते हैं ताकि फोटो में खुशबू आ जाए।
यहाँ तक कि गंदे से गंदे आदमी की फ़ोटो भी खूब खुशबूदार होती है। परंतु प्रेमचंद के पैरों में फटा जूता देखकर ग्लानि होती है कि महान कथाकार, उपन्यास सम्राट, युग प्रवर्तक आदि नामों से प्रसिद्ध होते हुए भी फ़ोटो में फटा हुआ जूता पहने हैं। लेखक का तला घिसा जूता। लेखक बताता है कि मेरा जूता भी कोई ज़्यादा अच्छा नहीं है, पर वह ऊपर से अच्छा दिखता है, लेकिन इसका तला घिस गया है। लेखक बताते हैं कि प्रेमचंद की उंगली बाहर दिखती है, पर पैर सुरक्षित है। लेकिन मेरी उंगली ढकी है, परंतु नीचे का पंजा और अंगूठा ज़मीन से घिसता रहता है। लेखक अपने बारे में बताते हैं कि मैं ऊपरी पर्दे पर पूरा ध्यान रखता हूँ। मेरी जीवनी चाहे कोई बिना फ़ोटो के छाप दे, परंतु ऐसा फटा हुआ जूता पहनकर कभी फ़ोटो नहीं खिंचवा सकता। प्रेमचंद की व्यंग मुस्कान का रहस्य। लेखक प्रेमचंद की व्यंग मुस्कान के रहस्य का अनुमान लगाता है कि क्या होरी का गोदान हो गया? क्या पूस की रात में नील गाय हल्कू के खेत चर गई? क्या सुजान भगत का लड़का मर गया? क्या माधो पत्नी के कफन को बेचकर शराब पी गया? या फिर लेखक किसी महाजन के तकादों से बचने के लिए दूर दूर के रास्तों से चक्कर काट कर आता रहा, परंतु चक्कर काट कर आने से जूता घिसता है, फटता नहीं। भक्त कवि कुमन दास का जूता भी फतेहपुर सीकरी आने जाने में घिस गया था। जूता फट जाने का रहस्य। लेखक मानता है कि प्रेमचंद जी जीवन भर कठोर चीज़ों को ठोकर मारते रहे। जीवन मार्ग पर पड़ने वाले टीलों से बचकर निकलने के बजाय उन पर जूते से ठोकर मारते रहे। यहाँ टीले से तात्पर्य है मार्ग की रुकावटें, बाधाएँ उपस्थित करने वाले लोग, सामंतवादी या पुरातन पंथी लोग।
टीले पर ठोकर मारने का उल्लेख करने से लेखक ने बाधक तत्वों जैसे तत्कालीन समाज में व्याप्त शोषण की प्रवृत्ति, अन्याय, छुआछूत, जाति पाति आदि बुराइयों को ध्वस्त करने का संकेत किया है। सुविधा भोगी लोग ऐसे तत्वों से समझौता कर लेते हैं या फिर उन्हें अनदेखा करके बगल से निकल जाते हैं, लेकिन प्रेमचंद का स्वभाव समझौतावादी नहीं था। वे तो सामने से ठोकर मारकर बाधक तत्वों को ध्वस्त यानी नष्ट करके आगे बढ़ते थे। लेखक का अनुमान। लेखक अनुमान लगाता है कि प्रेमचंद के पैर की उंगली मानो उसी घृणित की ओर संकेत कर रही है, जिस पर ठोकर मारकर उन्होंने अपने जूते फाड़े थे। वे अब भी उंगली और मुस्कान से इशारा कर रहे हैं कि उंगली को ढकने की चिंता में तलवे का नाश करने वाले जीवन मार्ग पर कैसे चलेंगे। उंगली भले ही बाहर आई, परंतु पैर बचा रहा। इसी से वे इतने आगे तक चल सके। इस पाठ में लेखक ने उन लोगों पर जो बाहरी दिखावे पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, दूसरों को अच्छा दिखाने के लिए कोशिश करते रहते हैं, उन लोगों पर व्यंग के रूप में प्रेमचंद जी के बारे में कहते हैं कि तुम पर्दे का महत्व नहीं जानते, हम पर्दे पर कुर्बान हो रहे हैं। यह सच है कि आज जूता हमेशा टोपी से कीमती हो गया है। अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और जूते पर पच्चीस सौ टोपियाँ निछावर होती हैं। यहाँ लेखक ने सामाजिक आर्थिक व्यवस्था पर गहरा व्यंग करते हुए जूते को टोपी की तुलना में श्रेष्ठ बताया है। वस्तुतः आजकल जूते वाले अर्थात धनवानों का मान सम्मान बढ़ गया है और गुणी व्यक्तियों का केवल धन के अभाव में सम्मान कम होने लगा है। एक अयोग्य परंतु धनवान व्यक्ति पर पच्चीस सौ टोपियाँ अर्थात मस्तक न्यौछावर होते दिखाई पड़ते हैं। अर्थात धनवान के सामने ज्ञान बल अब झुकने लगा है।
पैदल चलने से जूता घिसता है, फटता नहीं। आज बाहरी दिखावा दुनिया करती है, उसके लिए चाहे उन्हें कुछ भी करना पड़े। बाहरी दिखावे पर व्यंग करते हुए आंतरिक गुणों पर भी ध्यान देने के लिए कवि ने जोर दिया है। तुम पर्दे का महत्व नहीं जानते, हम पर्दे पर कुर्बान हो रहे हैं। इसमें लोगों के द्वारा असलियत को छिपाने की प्रवृत्ति पर व्यंग किया है। लेखक बताते हैं कि लोग अपनी बुराइयों को ढकने का निरंतर प्रयास करते हैं और बनावटी जीवन जीकर वास्तविकता से भागते हैं, परंतु प्रेमचंद जी के पास पर्दे में छिपाने लायक कुछ भी नहीं था। वे स्वभाव से जैसे बाहर थे वैसे ही अंदर भी थे। रिमेंबर पॉइंट्स, बाएँ पैर का जूता ठीक है मगर दाहिने जूते में छेक हो गया है जिसमें से उंगली बाहर निकल आई है। सेकंड पॉइंट, प्रेमचंद के जूते फटने का कारण यह हो सकता है कि वह जीवन भर समाज की कुरीतियों रूपी टीलों को ठोकर मारते रहे। समाज में बुराइयाँ जितनी भी थी उनसे संघर्ष करते रहे। इसका कारण उनका जूता फट गया होगा। दूसरा कारण यह हो सकता है कि वह आर्थिक तंगी से ग्रस्त रहे थे और तकादों से बचने के लिए लंबा चक्कर लगाकर घर लौटते रहे होंगे। उन्होंने लेखन कार्य में काफ़ी परिश्रम किया, परंतु उससे उचित धन लाभ नहीं हुआ। वैसे भी उन्होंने गरीबों और दलितों को लक्ष्य कर अपनी रचनाएँ लिखी तो उनसे उन्हें कुछ नहीं मिला। फलस्वरूप जीवन के कठिन मार्गों पर चलने से उनके जूते फट गए होंगे। को बंधन दास को बादशाह अकबर के बुलाने पर वे उनसे मिलने फतेहपुर सीकरी गए थे। इस कारण फतेहपुर सीकरी जाने व लौट आने में उनके जूते फट गए थे। ये सब प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई रचनाएँ हैं। होरी प्रेमचंद जी द्वारा रचित उपन्यास गोदान का नायक है। नेम धर्म निभाना उसकी कमजोरी था।
नेक्स्ट पॉइंट है, जिसे तुम घृणित समझते हो, उसकी तरफ़ हाथ की नहीं, पैर की उंगली से इशारा करते हो। अर्थात प्रेमचंद जी ने भी जिसे समाज में घृणा योग्य समझा, उसकी ओर अपने पैर की उंगली से इशारा किया। अर्थात उसे पैर की ठोकर मारी, उसे अपने जूते की नोक पर रखा और उसके विरुद्ध संघर्ष करते रहे।